एक बार सहर के बड़े सेठ जी ने हमें खाने पर बुलाया और अपने साथ हमें भी बैठाया चांदी की थालियों में, चांदी की कटूरियां, उसमें भाती-भाती के खानें, हलवा भी, खीर भी, पूडियां भी, फुलके भी, कितनी ही सबजियां हमारे थाली के बाद सेठ जी की थाली आए लेकिन उसमें, पीली सी कोई, पतली, लिक्वीट, उसके पास फूला हुआ छोटा सा अंचुपड़ा फुलका था मैंने समझा सेठ जी का असली खाना अभी आएगा, परन्तो वहां तो कुछ भी नहीं आया सेठ जी उसी एफ फुलके को धीरे-धीरे खाते रहे मैंने पूछा, सेठ जी आप खाना कब खाएंगे वह भोले, खाना तो खा रहा हूँ, या फुलका या मूंग की दाल का पानी है बस इतना ही खा सकता हूँ मैंने पूछा, तो आप दूद अधिक पीते होंगे वह बोले, नहीं जी, दूद तो मेरे पेट में गैस उत्पन कर देता है फिर मैंने पूछा, दही छांच लेते होंगे सेठ जी बोले, एक बार खाया था, छे मैने तक जुकाम होता रहा मैंने कहा, छुआरे पिस्ते बदाम खाते होंगे वह बोले, भगवान का नाम लो जी, ये तो बहुत गरम बस्तुए है इन्हें पचायेगा कौन? अजीव दास्ता है, इन बड़े बड़े सेठों की दो फुलके भी नहीं खा सकते फिर सेठपन, क्या हुआ? किस काम का है ये? इन लोगों से पूछो, इतना काम क्यूं करते हो तो उत्तर देते हैं धन कमाने के लिए फिर पूछो तो धन क्यूं कमाते हो? तो कहते हैं खाना खाने के लिए फिर खाती क्यूं नहीं हो बोलेंगे डॉक्टर ने मना कर दिया है इसलिए खाना नहीं खाते हैं फिर इस कमाई का क्या फैदा जिसे हम पेट भर मन को संतुष्ट करके भोजन भी नहीं कर सकते इस कहानी से हमें यही सीख मिलती है कि कमाना उतना ही चाहिए जितना हम सरीर को हजम कर पाएं ऐसा नहीं कि कमाते कमाते हम सरीर को ही गवा बैठे धन कमाओ पर सरीर को गवा कर नहीं सरीर को स्वस्त रख कर अपने स्वास्त को स्वस्त रख कर जो बेक्ती धन कमाता है वही दान उसकी पूरी जिन्दिगी की असली पूंजी होती है रियल वेल्थ होता है और ऐसा ओपर्चुनिटी वनली फोर डी एक्सन देता है क्योंकि डी एक्सन में हेल्थ, वेल्थ and हैपिनेस है जिसमें हम सिर्फ अपने ही नहीं अपने पूरे फैमली के हेल्थ को सिक्योर कर सकते हैं फाइनेंशियल फ्रीडम को अचीब कर अपने लाइफ में इंज्वाय कर सकते हैं इसलिए आईए हम सब डी एक्सन को जोईन करें और अपने समाज, अपने देश और पूरे विश्व में हेल्थ, वेल्थ and हैपिनेस घर घर तक पहुंचाएं क्या आप लोग रेडी हैं? अगर रेडी हैं तो कॉमेंट में लिखे यस तो फ्रेंट्स कैसी लगी ये स्टोरी? कॉमेंट कर जरूर बताईएगा फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट टोपिक के साथ तब तक के लिए आप लोग खुश रहिए, मस्त रहिए और लगे रहिए, अपने लक्ष पर टिके रहिए फिर मिलते हैं, गुड मॉर्निंग माई और डियक्शन फैमिली